तो क्वेश्चन नंबर टेन के टर्म्स की बात करें तो सबसे पहले हमारे पास जो टर्म होगा वो ए वन होगा, जो कि हमें ऑलरेडी गिवन होता है, माइनस टू आ जाएगा। सेकेंड टर्म की बात करें, जब ए टू हम लोग निकालेंगे तो वो हमारे पास माइनस वन होगा। ए थ्री हमारे पास होगा minus two by three and A four जो है वो हमारे पास हो जाएगा minus one by two. A five हो जाएगा हमारे पास minus two by five. A six हमारे पास हो जाएगा minus one by three. A seven हमारे पास हो जाएगा minus two by seven. A eight हमारे पास हो जाएगा minus one by four. A nine हमारे पास हो जाएगा माइनस टू बाई नाइन और फाइनली जो हमारा लास्ट टर्म है ए टेन वो हमारे पास हो जाएगा माइनस वन बाई फाइव। तो ये टेन टर्म्स हो गए। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के टर्म्स देखते हैं। तो जो क्वेश्चन नंबर इलेवन है इसमें हमें दो टर्म दिए हैं, ए वन और ए टू दिया गया है। तो हम लोग क्या करेंगे, इसमें ए थ्री को फाइंड करेंगे। ए थ्री हमारे पास क्या हो जाएगा, टू। ए फोर हमारे पास हो जाएगा थ्री। ए फाइव हमारे पास हो जाएगा फाइव। ए सिक्स हमारे पास थर्टीन हो जाएगा। यहाँ पर बाकी टर्म्स लिखते हैं। ए सेवन जो है वो हमारे पास हो जाएगा थर्टीन, हाँ दोनों सेम है। ए एट की बात करें तो ए एट हमारे पास ट्वेंटी वन हो जाएगा। ए नाइन हमारे पास थर्टी फोर हो जाएगा और जो फाइनल टर्म है हमारे पास ए टेन वो फिफ्टी फाइव हो जाएगा। अब जो हमारा लास्ट रिकर्सिव रिलेशन का क्वेश्चन है वो कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन जो कि हमारे पास है, अच्छा ट्वेल्व, जो कि हमारे पास ए वन हमारे पास टू गिवन है और ए टू हमारे पास माइनस वन गिवन है और जो सीक्वेंस है वो हमारे पास A N plus one divided by A N given है। तो यहाँ पर हमारे पास ऑलरेडी दो टर्म्स मौजूद हैं। तो सबसे पहले ए वन लिखते हैं जो कि टू है, ए टू हमारे पास माइनस वन है, ए थ्री हमारे पास जो है वो one minus one by two होगा। ए फोर की बात करें तो वो हमारे पास वन बाई टू हो जाएगा। ए फाइव हमारे पास हो जाएगा माइनस वन, ए सिक्स हमारे पास माइनस टू हो जाएगा, ए सेवन हमारे पास टू हो जाएगा, ए एट हमारे पास हो जाएगा माइनस वन और ए नाइन हमारे पास हो जाएगा minus one by two and जो फाइनल टर्म है ए टेन वो हमारे पास हो जाएगा वन बाई टू। अब चलते हैं हम लोग अपने फाइंडिंग सीक्वेंस फार्मूला की तरफ। सीक्वेंस फार्मूला मैंने समझाया हुआ था पीछे, इसमें हमने एक दो फार्मूला I think निकाले भी थे जब हम लोग इसके इंट्रोडक्शन कर रहे थे। तो अब हम लोग क्या करेंगे, ये बाकी सारे क्वेश्चंस करेंगे। इसमें क्या होता है कि यहाँ पर हमें सीक्वेंस दी गई है, कहते हैं कि इन सीक्वेंस को देखकर आप इनका जो एनथ टर्म है वो निकालें, ठीक है। एनथ टर्म वो होता है जिसमें हम लोग जब अपने वैल्यूज़ पुट करते हैं वन टू इन्फिनिटी तो हमारे पास क्या जन कौन सी सीरीज कौन सी सीक्वेंस जनरेट होगी जो इन्होंने हमें दी गई है, ठीक है ना, जो इन्होंने हमें दी है। तो हम लोग ऐसा कोई फार्मूला बनाएंगे जिससे हमारे पास ये सीक्वेंस जनरेट हो। तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन की तरफ देख लेते हैं। इसमें हमारे पास क्या है, वन है, माइनस वन है, वन है, माइनस वन है, यानी अल्टरनेटिंग सीरीज चल रही है। तो इसके लिए हम लोग एक फार्मूला बनाएंगे। चलिए जनरेट करते हैं अपना फार्मूला। तो ये हम लोग काफ़ी दफ़ा ये चीज़ देख चुके हैं आगे, जब हमने पीछे Exercise की थी यानी 11.2 और 6 8, तो इसमें हमने ये चीज़ें देखी हुई थी। तो इसलिए क्या होता है कि हम लोग अगर इसकी एग्जांपल करें, ये जो फर्स्ट फर्स्ट Exercise है, तो हमें फिर पता चल जाएगा कि इसके लिए हम लोग फार्मूला किस तरह बनाएंगे। तो सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं हम लोग क्या फार्मूला बना सकते हैं इसके लिए। तो देखिए इसके लिए सबसे बेस्ट फार्मूला क्या है कि जिसमें हम लोग माइनस वन लगाएं। अब माइनस वन तो हमने ले लिया, क्यों? क्योंकि यहाँ पर कभी नेगेटिव है कभी पॉजिटिव है। अब हम लोगों ने इसको ऐसी पावर देनी है जिससे सबसे पहला टर्म जो है वो हमारे पास पॉजिटिव आए। तो अगर हम देखें तो पहला टर्म हमारे पास जो हो, इसकी जो पावर होनी चाहिए वो इवन होनी चाहिए, ठीक है, सबसे पहले तो ये। तो हम क्या करेंगे, इधर एन लेंगे, बट अगर हम एन लेंगे तो वन जब पावर होगी तो माइनस वन आएगा, तो हम लोग एन सिर्फ नहीं ले सकते, एन के साथ हमें कुछ ऐड करना होगा। तो हम क्या ऐड करते हैं, हम लोग प्लस वन ऐड कर देते हैं, ठीक है, ये हो गया प्लस वन। अब अगर हम लोग इसको जनरेट करना स्टार्ट करें तो हमारे पास यही सीरीज़ बनेगी। चलिए स्टार्ट करते हैं, इसमें वैल्यूज़ पुट करते हैं। तो अगर हम लोग ए वन पुट कर देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, माइनस वन पे पावर टू आ जाएगी जिससे वन आ जाएगा। ए टू पे हमारे पास क्या हो जाएगा, आ, यहाँ पर हम लोग टू प्लस वन करेंगे, थ्री होगा तो माइनस वन आ जाएगा। ए फोर में हमारे पास प्लस वन, ए फाइव में हमारे पास माइनस वन आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए किस तरह plus one minus one plus one minus one हमारे पास क्या हो गया, जनरेट हो गई ये सीक्वेंस। तो ये था इसका एनथ टर्म, या फिर आप इसको फॉर्मूला भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया थर्टीन क्वेश्चन। अब करते हैं फोर्टीन क्वेश्चन। तो अगर हम लोग फोर्टीन को देखें तो हमारे पास ये थर्टीन का ऑपोजिट है, यहाँ पर माइनस वन पहले आता है फिर प्लस वन आता है। तो इसके लिए हम लोग सिंपली कह सकते हैं कि हमारे पास जो एनथ टर्म होता है वो क्या होता है, पावर एन हो जाता है, क्योंकि जब हम लोग वन पावर देंगे तो हमारे पास क्या आएगा, वन पावर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा माइनस वन, टू पावर देंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा, प्लस वन हो जाएगा, पावर थ्री देंगे तो हमारे पास माइनस वन हो जाएगा। तो देखिए minus one plus one minus one तो हमारे पास ये जनरेट हो गए। और एग्जाम में भी आप लोगों ने इसी तरह करना है, जब आप लोग एनथ टर्म लिख लें, ये देखिए मैंने एनथ टर्म लिख लिया, और फिर बताइएगा नीचे थोड़े से वैल्यूज़ पुट कीजिएगा कि देखिए जब हम लोग इसमें वैल्यूज़ पुट करते हैं तो हमारे पास सीक्वेंस बन जाती है। और अपनी कंफर्मेशन के लिए भी आप ये यूज़ कर सकते हैं। और ये क्या होता है, ये ज़्यादातर हमारे पास फ-, अम, जो हमारा सेक्शन ए है यानी फिल इन द ब्लैंक्स हो गए या एमसीक्यूज़ हो गए, उसमें ये ज़रूर आता है, ठीक है। तो ये वाले को आप लोग ज़रा ध्यान से देखिएगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
यहाँ पर अगर हम लोग फिफ्टीन क्वेश्चन को देखें तो हमारे पास जो एनथ टर्म बनेगा वो क्या होगा, सबसे पहले तो हम लोग माइनस वन को पावर देंगे। पावर क्या देंगे, पावर एन प्लस वन देंगे। यानी जब भी हमारे पास फर्स्ट टर्म पॉजिटिव होगा तो हम लोग उसको एन प्लस वन पावर देंगे, और जब फर्स्ट टर्म नेगेटिव होगा तो पावर क्या देंगे, एन। सही है। ये तो सबसे पहले ये वाली जो बात है ये आप लोग कंफर्म अपने दिमाग में बिठा लें कि जब फर्स्ट टर्म पॉजिटिव होगा तो पावर ये देंगे, फर्स्ट टर्म नेगेटिव होगा तो पावर ये देंगे। अब चलते हैं, देखते हैं यहाँ पर क्या होता है। हमारे पास एक स्क्वायर चल रहा है, जैसे कि टू का स्क्वायर फोर, जैसे कि थ्री का स्क्वायर नाइन, और जैसे कि फोर का स्क्वायर क्या होता है, सिक्सटीन हो जाता है। तो यहाँ पर हम लोग ने ऐसा टर्म लेना है जिसका हम लोग स्क्वायर लें। तो अगर हम लोग एन टर्म लें तो हमारे पास क्या होगा, वन का स्क्वायर क्या होगा, वन होगा, टू का स्क्वायर फोर होगा, थ्री का स्क्वायर नाइन होगा, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन हो जाएगा। तो यहाँ पर हम क्या ले लेंगे, एन का स्क्वायर ले लेंगे। जब हमने एन का स्क्वायर ले लिया तो हमारे पास क्या हो गया, इसका एनथ टर्म बन गया। ये क्या है, एनथ टर्म है इसका। अब हम लोग अगर इसमें वैल्यूज़ पुट करना स्टार्ट करें तो ए वन पुट करती हूँ मैं सबसे पहले, तो वन पुट करूँगी तो मेरे पास क्या आ जाएगा, यहाँ पर वन आ जाएगा, और वन का स्क्वायर क्या आता है, वन आता है, इसका आंसर क्या आ गया, वन आ गया। ए टू पुट करूँगी तो यहाँ पर माइनस वन पे टू प्लस वन हो जाएगा और यहाँ पर टू की पावर टू हो जाएगी, तो क्या आ जाएगा यहाँ पर माइनस फोर, सही है। फिर ए थ्री की बात करते हैं तो minus one three plus one और इधर थ्री पे हम लोग स्क्वायर ले लेंगे तो मेरे पास आंसर क्या आ जाएगा, नाइन आ जाएगा। इसी तरह सो ऑन ये हमारे पास चलता रहेगा और हमारा जो फार्मूला है वो जनरेट हो गया, ठीक है। तो जो सीक्वेंस है वो देखिए सीक्वेंस आ रही है हमारे पास। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगर नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए वो हमारे क्या है, फर्स्ट का रेसिप्रोकल है, यानी ऊपर हमारे पास थे वन माइनस फोर नाइन, यहाँ पर हमारे पास रेसिप्रोकल लिए गए हैं वन, तो माइनस वन बाई फोर हो जाएगा, वन बाई नाइन हो जाएगा, माइनस वन बाई सिक्सटीन हो जाएगा। तो ये जो एन टर्म हमने यहाँ पर लिया हुआ है इसी का रेसिप्रोकल यहाँ पर ले लेंगे, जो कि हमारे पास क्या बनेगा, हम लोग माइनस वन को ऊपर ले लेंगे एन प्लस वन, और ये जो एन स्क्वायर है इसको नीचे डिवीजन फॉर्म में लिख लेंगे, और ये हमारे पास क्या हो गया, इसका एनथ टर्म हो गया। इसको आप जनरेट करें तो हमारे पास क्या आएगा, one minus one by four, one by nine, minus one by sixteen and so on. तो ये हमारे पास क्या हो गया, एनथ टर्म हो गया। बहुत ही सिंपली हमने रेसिप्रोकल से फाइंड कर लिया। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।